Hello students, welcome to Shiksha Yantra. आज हम अपनी past tense की सीरीज को शुरू कर रहे हैं आज से, और आज का जो हमारा पहला टेंस, ऑब्वियसली बात है, जो है past indefinite tense है। और past indefinite tense में एक ये ऐसा टेंस होता है जो हमारा बीता हुआ, जो हमने पहले काम कर लिया है, जैसे मैंने यहाँ लिखा भी है, या था, ये थी, ये थे, या ये ये, या ता था, ती थी, ते थे। ठीक है, ये हमारे सेंटेंस के एंड में अगर हम यूज करते हैं तो समझ लीजिएगा सीधे सीधे कि ये past indefinite tense की बात हो रही है। जैसे अगर आप देखेंगे कि सिंपल सेंटेंस का अगर हम रूल देखें तो सब्जेक्ट प्लस we to, इकलौती जगह है पूरे टेंस में जहां पर वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज होता है। कौन सा? We to, मतलब कि वर्ब की सेकंड फॉर्म। फिर वे अच्छा खेले थे, वे अच्छा खेले थे तो they played well. Rule के हिसाब से सब्जेक्ट, we to और ऑब्जेक्ट। मैंने उसे कल रात फोन किया था, I called her last night, I called her. सब सेंटेंस अगर आप देखोगे, जो मैं अभी बताता रहूंगा आपको, तो देखेंगे past tense में या बीते समय में कार्य के हुए होने को बताता है ये। जैसे नेगेटिव सेंटेंस, नेगेटिव सेंटेंस में सेंटेंस सेंटेंस सब्जेक्ट did, क्या लगेगा? डिड। क्या लगना शुरू हो जाएगा यहां पर? डिड। और ध्यान रखना, जब भी डिड लगेगा उसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। कौन सी फॉर्म आएगी? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। जैसे subject did not V one object, V one object, verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ ऑब्जेक्ट। जैसे मैंने अपना गृह कार्य नहीं किया, I didn't do my homework, I didn't do my homework. उन्होंने मुझे उपहार नहीं दिया, they didn't या did not give a present to me, they did not give a present to me. Fine, यहां तक है हमारा। इसके बाद हम देखते हैं इंटरोगेटिव सेंटेंस। जैसे did, इंटरोगेटिव में क्या आएगा? पहले भी बताया मैंने आपको पहले वीडियोस में कि सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब, तभी पता चलेगा कि लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगेगा। डिड पहले आ गया, फिर did subject V one और ऑब्जेक्ट, did subject V one और ऑब्जेक्ट। जैसे क्या वह शिक्षक बनना चाहता था, क्या वह शिक्षक बनना चाहता था, did he want to become a teacher, did he want to become a teacher. Next sentence देखते हैं, क्या तुमने गरीबों की मदद की, did you help the poor, did you help the. अब देखो मैंने पूरी कोशिश की है कि अलग अलग जो एंडिंग है <clears throat> उसको इस्तेमाल किया जाए ताकि आपको पता चले कि सभी टाइप के जो मैंने शुरू में बताया था, ता था, ती थी, ते थे, या था, ये थी, ये थे, या ये ये, वो सारे हम कई बार past tense, past indefinite, simple past में यूज करते हैं। जैसे क्या वे रोज व्यायाम करते थे, ता था, ठीक है, करते थे, तो did they not, sorry, क्या वे व्यायाम नहीं करते थे, Did they not exercise regularly. उसके बाद क्या तुमने कार नहीं खरीदी थी? देखो डिफरेंट है, यहां देखोगे अलग है, यहां देखोगे अलग है, यहां फिर से तो did you not buy a car, क्या तुमने कार नहीं खरीदी थी। सेंटेंस और जो टेंस है बहुत सिंपल है देखा जाए तो, लेकिन कई बार बहुत कंफ्यूज करता है कि हेड लगेगा या we to लगेगा और या डिड लगेगा। तो इसीलिए इस सेंटेंस जो सेंटेंसेस में मैंने बनाए हैं उसमें कोशिश ये की है कि अलग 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 सेंटेंसेस को यूज करें ताकि आपको एक क्लियर कट समझ आ जाए कि जहां पर भी काम पूरा या काम होता हुआ दिखे past tense में, एकदम रिसेंट पास्ट में होता हुआ दिखे, वहां पर आप इसको इस्तेमाल करते हैं। रिसेंट पास्ट में होता हुआ दिखे तो वहां आपको ये इस्तेमाल होता हुआ दिखेगा। आज की वीडियो के लिए इतना ही। हमारी वीडियो को सब्सक्राइब करते रहें, लाइक करते रहें, कमेंट करते रहें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं पास्ट कॉन्टिन्यूअस के साथ। Thank you.